इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा kinematics का लेक्चर नंबर 18 और friction का पार्ट 4। ऑलरेडी मैं आपको friction के तीन पार्ट करा चुका हूं और उनके अंदर मैंने थ्योरी को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है और फिनिश कर दिया है। ठीक है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको friction के सभी कॉन्सेप्चुअल और थ्योरेटिकल क्वेश्चंस एक्सप्लेन करूंगा। ठीक है, अगर आपने friction की वीडियोस नहीं देखी है, friction की थ्योरी क्लियर नहीं की है और आप डायरेक्ट क्वेश्चंस देख रहे हो तो कोई भी बेनिफिट नहीं होगा, चीजें समझ में नहीं आएंगी, क्योंकि थ्योरेटिकल क्वेश्चंस ज्यादा से ज्यादा मैं इस वीडियो के अंदर कवर करूंगा। सबसे पहले आप वो थ्योरी की वीडियोस देखें friction की, आपको यहाँ आई बटन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करें और उसके बाद चीजें आपको आसान हो जाएंगी और क्वेश्चंस आप इजीली कर पाओगे। देखो क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन बोल रहा है कि if the normal reaction force is double then the coefficient of friction will be, यानी यदि सामान्य प्रतिक्रिया बल दुगना हो जाए तो घर्षण गुणांक होगा। ऑप्शन ए नॉट चेंज यानी चेंज नहीं होगा, कांस्टेंट रहेगा। ऑप्शन बी हाफ यानी आधा हो जाएगा, और ऑप्शन सी डबल दुगना हो जाएगा, और ऑप्शन डी ट्रिपल्ड यानी तीन गुना हो जाएगा। ठीक है, तो देखो ये एक एम मास का ब्लॉक है, ठीक है, और एक किसी सरफेस के ऊपर रखा हुआ है। ठीक, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा। सवाल बोल रहा है कि ये जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है ना वो दुगना हो जाता है। मान लो एन डैश कितना मान लेता हूं मैं, पहले का दुगना, टू टाइम्स ऑफ एन। ठीक है, तो बोल रहा है कि म्यू पर क्या फर्क पड़ेगा, म्यू चेंज होगा कि नहीं होगा, और होगा तो आधा होगा, दुगना होगा या तीन गुना होगा। ठीक है, अब आप देखो, पहले आप समझो म्यू एक्चुअल में है क्या। म्यू ये जो है ये coefficient of friction, coefficient of friction यानी घर्षण गुणांक, और एक कांस्टेंट, कांस्टेंट होती है, और डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सरफेसेस के लिए इसकी वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट होती है। सरफेस कितनी चिकनी है या कितनी रफ है, कितनी खुरदरी है, उसके लिए इसकी वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट होती है। क्लियर? आप देखो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है friction force का, एफ बराबर म्यू एन। एक्चुअलिटी में फॉर्मूला ये होता है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन है, यहां इसको हटाने के बाद क्या जाता है, म्यू आता है, और म्यू क्या होता है, कांस्टेंट होता है।
नॉर्मल रिएक्शन फोर्स बढ़ाने से friction force बढ़ता है। अगर आप नॉर्मल रिएक्शन फोर्स बढ़ाओगे तो उस वस्तु को ले जाने में बहुत दिक्कत आएगी क्योंकि friction force बढ़ चुका होगा। लेकिन नॉर्मल रिएक्शन फोर्स कम कर दोगे तो friction force भी कम हो जाएगा। तो नॉर्मल रिएक्शन कम या ज्यादा करने से friction कम या ज्यादा होता है, लेकिन म्यू पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, चाहे आप नॉर्मल रिएक्शन बढ़ा दो चाहे नॉर्मल रिएक्शन घटा दो। म्यू डिपेंड करता है सरफेस के नेचर पर कि वो सरफेस कितनी चिकनी है और कितनी खुरदरी है, ठीक है। तो ये यहां पर इसका आंसर क्या होगा कि म्यू चेंज नहीं होगा, नॉट चेंज। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट, ठीक है। इसको समझो अच्छे से, इसके बाद फिर मैं आपको नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है the friction force between two surface is independent of, यानी दो सतहों के बीच का घर्षण बल स्वतंत्र होता है। Option A nature of the surface, यानी सतह की प्रकृति पर। Option B size of the body, यानी बॉडी के आकार पर। Option C area of contact, यानी संपर्क के क्षेत्र पर। और option D mass of the body, यानी पिंड के द्रव्यमान पर, ठीक है। तो बोल रहा है हमसे कि friction force दो सरफेस के बीच में किन बातों पर इंडिपेंडेंट रहता है, ठीक है, स्वतंत्र रहता है। अब आप देखो ये एक बॉडी है एम मास की, ठीक है। बोल रहा है कि मास ऑफ द बॉडी, एक ऑप्शन दिया उसने मास ऑफ द बॉडी। अब आप देखो इसका मास 5 किलोग्राम है और एक दूसरी बॉडी है जिसका मास 10 किलोग्राम है, तो जिसका मास ज्यादा होगा उसका friction ज्यादा होगा। ऑलरेडी मैंने आपको friction के लास्ट लेक्चर के अंदर ये चीजें एक्सप्लेन की हैं कि friction के कुछ लॉजिक एक्सप्लेन किए हैं, रूल्स एक्सप्लेन किए हैं। वहां मैंने बताया था कि जितना मास ज्यादा उसका friction उतना ज्यादा। तो देखो मास पर तो डिपेंड करेगा, अगर इसका 10 किलोग्राम है इसका मास और इसका 5 किलोग्राम है, तो 10 किलोग्राम वाले का क्या होगा, friction force ज्यादा होगा, और 5 किलोग्राम वाले का क्या होगा, कम होगा। वो थोड़ा वो थोड़ा इजी आराम से उसको हम खींच सकते हैं। तो मास ऑफ द बॉडी पर तो ये डिपेंड करेगा, इंडिपेंडेंट नहीं रहेगा। दूसरा इसमें जो ऑप्शन दिया है वो है सतह की प्रकृति पर, उस पर भी डिपेंड करेगा भाई कितनी सरफेस चिकनी है या खुरदरी है, तो उस पर भी डिपेंड करेगा। अगर सतह चिकनी होगा, चिकनी होगी तो जल्दी चलने लगेगा, अगर खुरदरी होगी तो उस पर ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, तो सतह पर भी डिपेंड करेगा। एक ऑप्शन दिया है इसने कि संपर्क का क्षेत्र यानी एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट, इसको आप समझो ध्यान से, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट। ये एम मास का ब्लॉक है और यानी ये समझो ये करके एक एम मास का ब्लॉक ये है और एक एम मास का ब्लॉक ये है, ठीक है। समझना क्या है कि इन दोनों का मास सेम है, मास सेम है, लेकिन जब मैं इसको खींच के ले जा रहा हूं तो आप देखेंगे इसको अगर मैं खींच के लेके जाऊंगा, ठीक है, तो ये इतना एरिया घेरेगा, ठीक है, लेकिन जब मैं इसको खींच के ले जाऊंगा तो ये इतना ज्यादा एरिया घेरेगा। मास दोनों का सेम है क्योंकि friction force मास पर डिपेंड करता है, इसलिए दोनों का मास सेम है, लेकिन एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट देखो सरफेस के बीच में यहां कम है और यहां क्या है ज्यादा, मास सेम है। अब आप बताओ क्या इस पर और इस पर दोनों पर अलग अलग friction force लगेगा? नहीं ना। एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पर friction force डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंडेंट रहता है। मास दोनों का सेम होना चाहिए, मास दोनों का सेम है तो friction force सेम लगेगा। कितने एरिया में होके लग रहा है कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि कितना भी बड़ा एरिया हो दोनों पर क्या लगेगा, सेम लगेगा, क्योंकि दोनों का मास कैसा है, सेम। तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पर friction force डिपेंड नहीं करता, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन है ऑप्शन सी इज करेक्ट, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है कि which is true for rolling friction, static friction and kinetic friction, यानी रोलिंग घर्षण, स्थिर घर्षण और गतिज घर्षण के लिए कौन सा सही है, ठीक है। तो देखो ऑप्शन आपको दे रखे हैं उसने, ये तो है rolling friction, coefficient of rolling friction, ये है कोफिशिएंट ऑफ static friction और ये है कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक friction, ठीक। देखो काइनेटिक friction जो होता है वो दो टाइप का होता है, एक तो होता है स्लाइडिंग friction, ठीक है, स्लाइडिंग friction, और एक होता है rolling friction, क्लियर है, rolling friction. स्लाइडिंग friction को ही हम काइनेटिक friction के नाम से जानते हैं, कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक friction और rolling friction क्या होता है, म्यू आर। अब आप देखो कौन सा इसमें ज्यादा होगा, किस मतलब कौन सा रिलेशन सही होगा। कायदे में आपने देखा होगा कि जब बॉडी रेस्ट में रहती है तो वहां जो friction जनरेट होता है वो static friction होता है, और static friction क्या होता है, ज्यादा। तो static friction दोनों से क्या होगा, सबसे ज्यादा होगा। इसके बाद क्या होता है, स्लाइडिंग friction, भाई खींच के एक, एक जो एक टायर है, टायर में धक्का लगा के आप लेके जा रहे हो और एक बक्से को आप खींच के लेके जा रहे हो, तो किसका कोफिशिएंट ऑफ friction ज्यादा होगा, स्लाइडिंग friction का ज्यादा होगा, यानी काइनेटिक friction का ज्यादा होगा, यानी काइनेटिक friction का ज्यादा होगा, और rolling friction का क्या होगा, कम। तो आपका ये रिलेशन सही होगा कि mu S is greater than mu K greater than mu R, ठीक है। ये चीजें नोट करो, इसके बाद फिर मैं आपको नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है कि which is suitable method to decrease friction, यानी निम्न में से कौन सी विधि द्वारा घर्षण को कम किया जा सकता है। Option A ball and bearing, ठीक है, देखो बॉल एंड बियरिंग का मतलब क्या होता है, आ, कोई सरफेस है और उस सरफेस के अंदर आप कंचे वगैरह लगवा दो, ठीक है, और कंचे थोड़े से उभरे हुए होने चाहिए, पूरा अंदर नहीं होना चाहिए उस सरफेस के, थोड़ा ऊपर ऊपर की तरफ होना चाहिए। अब उससे सरफेस कैसी हो जाएगी, खुरदरापन उसका कम हो जाएगा, तो इसलिए वो भी friction को क्या करेगी, कम करेगी। ऑप्शन बी स्नेक द्वारा, अब लुब्रिकेंट, तो कोई ऑयल वगैरह डालोगे तो उससे भी सरफेस का friction कम हो जाएगा। ऑप्शन सी पॉलिश द्वारा, यानी पॉलिशिंग, तो पॉलिश कर दोगे तो भी friction कम हो जाएगा। और option D all of the above, यानी इसका ऑप्शन क्या है, डी इज करेक्ट, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा अच्छा सवाल है ये। क्वेश्चन बोल रहा है कि a cricket ball is rolled on ice with a velocity of 5.6 metre per second, यानी एक क्रिकेट की गेंद को 5.6 मीटर पर सेकंड के वेग के साथ बर्फ पर लुढ़काया जाता है। देखो ये है आपका बर्फ का टुकड़ा, ये बर्फ का टुकड़ा है, ठीक है, और इसके ऊपर ये बॉल है, ये है बॉल, ठीक है, ये बॉल है, और इस बॉल को जो लुढ़काया जा रहा है उसकी स्पीड है 5.6 मीटर पर सेकंड, ये है, और ये आइस का टुकड़ा है, ठीक है, ये वाला क्या है, आइस का टुकड़ा। हमसे आगे बोल रहा है and come to the rest after travelling 8 metre, यानी ये 8 मीटर चला। देखो मान के चलो ये 8 मीटर यहां तक चला, 8 मीटर, कितनी डिस्टेंस कवर की इसने, 8 मीटर, तो 8 मीटर बाद ये रेस्ट में आ गया, तो यानी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, 0। तो 8 मीटर पर इसकी वेलोसिटी क्या होगी, फाइनल वेलोसिटी, यानी अंतिम वेग कितना हो गया, 0। हमसे बोल रहा है कि find the coefficient of friction, यानी घर्षण गुणांक आपको निकालना है, म्यू कैलकुलेट करना है। यदि आपको जी की वैल्यू दे रखी है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो ऑप्शन ए 0.1, 0.2, 0.3, 0.4। अच्छा सवाल है, ठीक है। तो देखो हमसे म्यू निकलवा रहा है और हमारे पास इस म्यू का फॉर्मूला क्या होता है, एफ बराबर म्यू एन, ठीक है। अब आप देखो एन का जो डाटा होता है वो क्या होता है, एन बराबर क्या होता है, एम जी, तो मैं यहां पुट कर सकता हूं म्यू एम जी और ये एफ आ जाएगा। और एफ का फॉर्मूला क्या होता है, एम ए, तो आप अगर यहाँ एम ए पुट कर दोगे तो ये क्या आ जाएगा, म्यू एम जी, तो एम से एम खत्म, म्यू बराबर क्या आ जाएगा, ए बाई जी, और जी की वैल्यू कितनी होती है, 9.8।
ठीक है। अगर मुझे इस बॉल का एक्सेलरेशन पता लग जाए, त्वरण पता लग जाए, तो मेरा काम बन जाएगा। मुझे अब किसका क्या निकालना है, इस बॉल का एक्सेलरेशन निकालना है। एक्सेलरेशन मुझे पता लगता है 9.8 से डिवाइड दे दो, मेरा आंसर आ जाएगा। एक्सेलरेशन कैसे कैलकुलेट करूंगा, देखो इसकी इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है, फाइनल वेलोसिटी इसके पास जीरो है, डिस्टेंस इसकी दे रखी है, कौन सी इक्वेशन यूज करेंगे, थर्ड इक्वेशन, वी स्क्वायर बराबर u square plus two A S, ठीक है। तो थर्ड इक्वेशन के थ्रू आप देखो वी स्क्वायर बराबर u square plus two A S, final velocity कितनी है जीरो, तो यू स्क्वायर बराबर क्या आ गया माइनस टू ए एस। अब आप देखो ये माइनस का मतलब क्या है, इसको मैं अभी बताता हूं। आप यहां से एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालोगे तो क्या निकल के आएगा, minus u square upon two S. Minus का मतलब है रिटार्डेशन, यानी उसकी जो एक्सेलरेशन है वो क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। तो माइनस सिर्फ उसके डायरेक्शन बता रहा है, यानी उसका रिटार्डेशन हो रहा है, एक्सेलरेशन घटता जा रहा है, ठीक है। अब आप देखो u की वैल्यू कितनी है 5.6, तो 5.6 इंटू 5.6 अपॉन टू एस कितना है 8 मीटर, तो देखो एट टू जा सिक्सटीन, तो 5.6 इंटू 5.6 अपॉन कितना आ गया 16। जब आप इसको पूरे को सॉल्व करोगे तो ये आएगा 1.96, ठीक है। तो आपके पास एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी आ गई, नेगेटिव 1.96 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो नेगेटिव का मतलब क्या है, रिटार्डेशन, ठीक है। अब आप देखो 1.96, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू यहां पुट कर दो 1.96 अपॉन 9.8, तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो इसकी वैल्यू निकल के आएगी 0.2, ठीक है। तो यानी जहां जो कोफिशिएंट ऑफ friction है म्यू, म्यू की वैल्यू कितनी आ गई 0.2। तो आपका जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो ऑप्शन होगा बी ऑप्शन इज करेक्ट, ठीक है। ये चीज नोट करो, इसके बाद फिर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है कि a bricks of mass 2 kilogram begin to slide down on a plane inclined at an angle of 45 degree with the horizontal, the force of friction will be, यानी 36 से 45 डिग्री के कोण पर झुके नत समतल से एक 2 किलोग्राम का गुटका नीचे की ओर फिसलना प्रारंभ करता है तो घर्षण बल होगा। ऑप्शन ए 9.8 2 रूट टू newton, option B 9.8 root six newton, option C 7.8 root two newton और ऑप्शन डी 6.8 रूट थ्री न्यूटन, ठीक है। तो देखो ये बोल रहा है कि एक इंक्लाइंड प्लेन है इस तरीके से, ठीक, और यहाँ एक गुटका रखा हुआ है जिसका मास दे रखा है उसने कितना, दो किलोग्राम, और हॉरिजॉन्टल से एंगल बन रहा है 45 डिग्री। तो हमसे बोल रहा है कि friction force बताओ कितना होगा, ये हमसे निकलवा रहा है। अब आप देखो इस पर जो mg लगेगा, वेट लगेगा, वो कहाँ लगेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है, और वो इसको बिल्कुल जस्ट नीचे की तरफ लगेगा mg। इतनी बात क्लियर है। और इस पर जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स लगेगा वो कहाँ लगेगा, इस सरफेस के परपेंडिकुलर लगेगा। कहाँ लगेगा, इस सरफेस के बिल्कुल परपेंडिकुलर लगेगा। क्लियर, इतनी बात समझ में आती है। अब आप देखो ये वाला जो एंगल है ये 45 है, तो ये भी कितना होगा 45, तो इसके दो कंपोनेंट होंगे, तो ये वाला होगा mg cos 45 और एक ये वाला होगा mg sin 45। इस वाले कंपोनेंट से ये आगे की तरफ फिसल रही होगी, लेकिन इसको कौन रोक रहा होगा, friction force जो पीछे लग रहा है, इसी की वैल्यू मैं बतानी है कि कितनी होगी। तो जो friction force है उसकी वैल्यू कितनी होगी, mg sin 45। Clear. मास कितना दे रखा है इस बॉक्स का, दो किलोग्राम। जी की वैल्यू आपको क्वेश्चन के अंदर दे रखी है 9.8, ठीक है, और sin 45 की वैल्यू कितनी होगी, वन बाई रूट टू। क्लियर। अब आप देखो हमको 9.8 रूट सिक्स रूट टू इस तरीके के ऑप्शन दे रखे हैं, तो आप देखो इस टू को मैं क्या लिख सकता हूँ, root two into root two, root two से रूट टू खत्म, तो कितना आ गया 9.8 रूट टू न्यूटन। ठीक है, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट। ठीक है, ये नोट करो, इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है कि the maximum static friction force is, यानी अधिकतम स्थैतिक घर्षण बल का मान। Option A equal to twice the area of surface in contact, यानी स्पर्शी सतहों के क्षेत्रफल का दोगुना होता है। Option B independent of the area of surface in contact, यानी स्पर्शी सतहों के क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता। Option C equal to the area of surface in contact, यानी स्पर्शी सतहों के क्षेत्रफल के बराबर होता है। Option D none of the above, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो मैंने अभी आपको पढ़ाया था थोड़ी देर पहले कि जो static friction होता है वो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पर डिपेंड नहीं करता। तो उसने यहां पर क्या, क्या बोल दिया है कि static friction की वैल्यू कैसी होगी, मैक्सिमम, तभी भी वो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पर डिपेंड नहीं करेगा। भाई मास अगर दोनों बॉडीज का सेम है तो चाहे इतना एरिया हो उस बॉडी का, चाहे इतना एरिया हो, friction force तो सेम लगेगा। तो इसका जो ऑप्शन होगा option C, option B is correct, यानी स्पर्शी सतहों के क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता, यानी independent of the area of surface in contact. ठीक है, तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है कि to avoid slipping while walking on ice one should take smaller step because of the, यानी बर्फ पर चलते समय फिसलने से बचने के लिए छोटे-छोटे कदम उठाना चाहिए, क्योंकि कई बार हम बर्फ पर चलते हैं तो देखा अगर हम ज्यादा पैर खोल दें तो हम फिसल जाते हैं, लेकिन छोटे-छोटे कदम रखें तो हम नहीं फिसलते हैं। वाई? तो ऑप्शन ए, बर्फ का घर्षण अधिक होता है, यानी friction of ice is larger. Option B, अविलंब प्रतिक्रिया अधिक होती है, लार्जर नॉर्मल रिएक्शन। और ऑप्शन सी, बर्फ का घर्षण कम होता है, यानी friction of ice is small. Option D, small normal reaction, यानी अविलंब प्रतिक्रिया कम होती है। ठीक है, तो ध्यान से देखो, ये बर्फ का टुकड़ा है, ठीक है, ये बर्फ का टुकड़ा है आइस का। अगर इस पर आप जो नॉर्मल रिएक्शन है, यानी उसने बोला है कि छोटे-छोटे कदम उठाकर क्यों रखने चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर छोटे-छोटे कदम रखेगा तो जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स होगा वो ज्यादा लगेगा। बात समझ में आ रही है? वो छोटे-छोटे स्टेप रखेगा उठा के, बिल्कुल छोटे। अब यहां रखा है स्टेप, मान के चलो फिर यहां रख दिया उसने स्टेप, फिर यहां रख दिया उसने स्टेप, अब यहां पर रख दिया फिर उसने स्टेप, और अब यहां रख दिया। तो यहां पर जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स होगा वो क्या होगा, ज्यादा होगा। अगर वो दूर दूर रखेगा तो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और ऐसे केस में friction force क्या हो जाएगा, कम। देखो सिंपल सा लॉजिक है कि जो friction force है वो किस पर डिपेंड करता है, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स पर डिपेंड करता है। जहां नॉर्मल रिएक्शन फोर्स ज्यादा होगा वहां भी friction force ज्यादा होगा। बात समझ में आती है? तो वो बर्फ पर इसलिए नहीं फिसलेगा क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स क्या हो जाएगी, ज्यादा। अगर ज्यादा हो जाएगी तो friction force क्या हो जाएगा, ज्यादा। बात समझ में आती है? तो इसका जो ऑप्शन है, ऑप्शन बी इज करेक्ट, यानी अवलंब प्रतिक्रिया अधिक होती है, तभी तो नहीं फिसलेगा, क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स ज्यादा होगी तभी friction ज्यादा होगा। ठीक, तो अब देखो एक नेक्स्ट क्वेश्चन और है। क्वेश्चन बोल रहा है if the friction angle is cos inverse four by five then the value of coefficient of static friction will be, यानी यदि घर्षण कोण cos inverse four by five है तो स्थिर घर्षण गुणांक का मान होगा, यानी म्यू एस। तो option A three by five, two by three, three by four और फोर बाई फाइव। ठीक है, तो देखो हमसे बोल रहा है कि जो कोफिशिएंट, जो angle of angle of friction है, यानी घर्षण कोण थीटा, वो हमें दे रखा है कॉस इनवर्स फोर बाई फाइव, ठीक है, ये हमें दे रखा है। और हमसे बोल रहा है क्या निकालना है, कोफिशिएंट ऑफ static friction, ये हमें निकालना है, ठीक है। अब आप यहां से देखो ऊपर से क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा कॉस थीटा, कॉस थीटा बराबर क्या आ जाएगा फोर बाई फाइव। और म्यू एस की वैल्यू कितनी होती थी, म्यू एस बराबर क्या होता है टेन थीटा। तो मुझे कॉस की वैल्यू, थीटा की वैल्यू, कॉस थीटा से मुझे टेन थीटा में वैल्यू लानी है। तो होता क्या था कि ये आपका इंक्लाइंड प्लेन होता था और ये आपका एंगल थीटा होता था, angle of friction यही तो होता था, ठीक है, और angle of friction ये होता था थीटा, और हमसे निकलवा रहा है कॉस थीटा बराबर कितना दे रखा है फोर बाई फाइव। तो देखो आप बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो बेस कौन सा हो जाएगा ये चार, और हाइपोटेनस क्या आ जाएगा पांच, ये हो जाएगा। जब मैं इसको कैलकुलेट करूंगा तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटी नाइन यानी थ्री, ये आ जाएगा थ्री। अब आप देखो यहां से टेन थीटा की वैल्यू निकाल दो तो क्या आ जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये आ जाएगा थ्री बाई फोर। तो टेन थीटा की वैल्यू कितनी निकल के आ गई थ्री बाई फोर, तो म्यू एस कितना आ जाएगा थ्री बाई फोर, ठीक है। तो ये आपका फाइनल आंसर होगा कि जो कोफिशिएंट ऑफ static friction होगा वो होगा थ्री बाई फोर, ठीक है। ऑलरेडी मैं आपको friction force के अंदर जैसे जैसे मैं टॉपिक कराता गया था वहां मैंने और न्यूमेरिकल्स भी कराए थे, तो उन न्यूमेरिकल्स को भी करें, ठीक है ना। अब इसके बाद मैं आपको जो नेक्स्ट टॉपिक कराऊंगा वो होगा वर्क, एनर्जी एंड पावर, यानी कार्य, ऊर्जा और शक्ति, ठीक है। तब तक वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले।